हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास है वीवो की brand new model Vivo V twenty nine E. चलिए हम इसका एक फीचर्स आप लोगों को हम बताने वाला हूँ। तो चलिए, ये जो फ़ोन है, इस फ़ोन में जब भी हम कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं तो एक अनाउंसमेंट सुनाई देता है। ये है डायलर, ठीक है, ये है गूगल की डायलर। तो हम इसमें पहले हम कस्टमर केयर एक बार कॉल करते हैं। देखिए अभी हम कॉल करेंगे,
Welcome to Jio.
ठीक है, ये है कस्टमर केयर का नंबर। तो अभी हम रिकॉर्डिंग करना चाहेंगे ना, तो एक अनाउंसमेंट सुनाई देगा,
অনুগ্রহ করে এক নয় নয় এক ডায়াল করুন recharge add on ISD international roaming pack.
this call has been now recorded. तो इसको कैसे हटाना है आज हम दिखाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो को फटाफट पहले से। और मैं हमेशा वीडियो मोबाइल रिलेटेड बनाता रहता हूँ, अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हमें जाना कहाँ है, पहले हमको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर देखिए ऐप्स वाला जो ऑप्शन है इसको हम टच करेंगे, ओके। फिर हम जाएंगे डिफ़ॉल्ट ऐप्स, तो हम इस डिफ़ॉल्ट ऐप को टच करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर फ़ोन ऐप्स, ठीक है ना, ये है फ़ोन ऐप्स। तो हम फ़ोन ऐप्स को जाएंगे। यहाँ पर देखिए जो ब्लू कलर है वही गूगल का डायलर सिलेक्ट पहले से है। हमको क्या करना है, हमको ये जो ग्रीन कलर है इस ग्रीन कलर को सेट कर लेना है एंड बैक प्रेस कर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपके पास और एक एप्लीकेशन जो है वो आपके स्क्रीन में दिखाई देगा। ये देखिए ये सिलेक्ट पहले से था, हमने अभी ये वाला सिलेक्ट किया है। तो हम अभी क्या करेंगे, इस ब्लू कलर को लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे एंड ऐप्स इंफॉर्मेशन में जाएंगे। अगर आपके पास अनइंस्टॉल का ऑप्शन है तो आप अनइंस्टॉल कर लीजिए, अगर अनइंस्टॉल की ऑप्शन नहीं है तो इसको आप डिजेबल कर दीजिएगा। डिजेबल करने से क्या होगा, आपका जो ऐप्स इस फ़ोन की मेमोरी में तो रहेगा बट आपको स्क्रीन में दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो ये है मेरा ऐप्स, इसको हम होम स्क्रीन पे लाके यहाँ पर छोड़ देंगे, ठीक है। मेरा पहले से एक था। तो अभी हम इस वीवो की डायलर से एक बार ऑफिस की नंबर से कॉल करेंगे। यहाँ पर देखिए सेम नंबर मैंने डायल किया और यहाँ पर देखिए रिकॉर्ड पहले इस, इस साइड था, राइट साइड था, अभी लेफ्ट साइड में है।
Welcome to Jio. অনুগ্রহ করে এক নয় নয় এক ডায়াল করুন recharge add on ISD international roaming pack Jio tune ও আরও অনেক কিছু সংক্রান্ত যে কোনো তথ্যের জন্য।
तो अभी हम जब भी रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपको कुछ सुनाई नहीं देगा। आप बेफिक्र कॉल करते रहिए और वीडियो को लाइक करते रहिए। Thank you for watching, bye bye.
জিওতে ফোন করার জন্য আপনার।